हेलो फ्रेंड्स, आज से भारत का भूगोल की सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं। इसमें जो परीक्षा दृष्टि है, previous ईयर्स के क्वेश्चन का संकलन है परीक्षा वाणी में। तो भारत का भौतिक प्रदेश चैप्टर तीन का ये पार्ट वन है। अभी इस पर वीडियो बना रहे हैं, एक वीडियो और इस पे आएगा, एक पार्ट टू करके, जो इसके रिमेनिंग क्वेश्चन है वो पार्ट टू में होंगे। तो आइए देखते हैं, क्योंकि पीसीएस का एग्ज़ाम 19 मार्च को है, उसी की दृष्टि से ये क्वेश्चन का संकलन जो है वीडियो इसी पे बनाने जा रहे हैं। तो पहला है, नंदा देवी किस राज्य में स्थित है? तो ये है उत्तराखंड में। भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी केटू अर्थात गॉडविन ऑस्टिन किस पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? तो ये है काराकोरम श्रेणी में। इस समय ये पाक अधिकृत कश्मीर में है। अगला है, किस श्रेणी को उच्च एशिया का मेरुदंड की उपमा प्रदान की गई है? तो ये है काराकोरम श्रेणी। अगला है, लद्दाख श्रृंखला का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो ये है राकापोसी। अगला है, सचर जोन किसको अलग करती है? तो सचर जोन जो है ट्रांस हिमालय और बृहद हिमालय को अलग करती है। अगला है, तिब्बत में ब्रह्मपुत्र नदी को किस संज्ञा से जानते हैं? तो इसको जानते हैं सांगपो नाम से वहाँ जानते हैं। लद्दाख श्रृंखला को राकापोसी, सचर जोन को अलग करता है ट्रांस हिमालय और बृहद हिमालय, और तिब्बत तिब्बत में ब्रह्मपुत्र नदी को सांगपो के नाम से जानते हैं। अगला है, गंगोत्री हिमनद किस हिमालय में स्थित है? तो ये कुमाऊं हिमालय में स्थित है, और कुमाऊं हिमालय जो कुमाऊं की पहाड़ियाँ हैं ये उत्तराखंड में है। अगला है, नाथुला और जिपला दर्रे किस प्रदेश में स्थित हैं? तो ये सिक्किम प्रदेश में स्थित हैं। यह अगला है, चुम्बा घाटी कहाँ स्थित है? तो चुम्बा घाटी सिक्किम में स्थित है। अगला है, प्रायद्वीप में वर्तमान में किस प्रकार की पहाड़ियाँ शामिल हैं? तो अवशिष्ट पहाड़ियाँ शामिल हैं इसमें। अगला है, कश्मीर घाटी और डल झील किसके बीच अवस्थित है? तो कश्मीर घाटी और डल झील जो है बृहद हिमालय और पीर पंजाल के मध्य अवस्थित है। करेवा क्या है? ये हिमनद, गाद, सघन रेत, चिकनी मिट्टी और दूसरे पदार्थों का हिमोढ़ पर मोटी परत के जमाव जमाव का संकलन है। करेवा जो है हिमनद, गाद, सघन रेत, चिकनी मिट्टी और दूसरे पदार्थों का एक जमाव है। अगला है, उत्तराखंड के किस भाग में पाताल तोड़ कुएँ पाए जाते हैं? तो ये है तराई क्षेत्रों में पाए जाते हैं, उत्तराखंड के तराई क्षेत्रों में। अगला है, करेवा के लिए हिमालय का कौन सा भाग प्रसिद्ध है? तो करेवा के लिए कश्मीर हिमालय जो है इसके लिए प्रसिद्ध है। और करेवा क्या होता है? करेवा हिमनद, गाद, सघन रेत, चिकनी मिट्टी का जहाँ इकट्ठा हो जाता है वही करेवा होता है। अगला है केसर, केसर को जाफरान भी बोलते हैं। केसर जाफरान की खेती किस पर की जाती है? तो करेवा पर की जाती है। अगला है वैष्णो देवी, अमरनाथ गुफा, चरार ए शरीफ किस हिमालय में स्थित है? तो ये कश्मीर हिमालय में स्थित है। अगला है कश्मीर घाटी की उत्तरी और दक्षिणी सीमा किन श्रेणियों के द्वारा निर्धारित होती है? तो कश्मीर घाटी का जो उत्तरी छोर है वो जास्कर श्रेणी है और कश्मीर के कश्मीर घाटी का दो दक्षिणी सिरा है वो पीर पंजाल श्रेणी है। तो कश्मीर घाटी का उत्तरी छोर हो गया जास्कर श्रेणी और दक्षिणी सीमा जो हो गई, दक्षिणी छोर हो गया वो पीर पंजाल श्रेणी हो गया। अगला है काली नदी किसकी सहायक नदी है? तो काली नदी जो है घाघरा की सहायक नदी है। काली नदी जो है घाघरा की सहायक नदी है। अगला है फूलों की घाटी कहाँ स्थित है? तो फूलों की घाटी कुमाऊं हिमालय में स्थित है। और कुमाऊं हिमालय कहाँ? उत्तराखंड में। ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है फूलों की घाटी किस प्रदेश को, किस प्रदेश को कहते हैं? तो उत्तराखंड का ऑप्शन में है, उत्तराखंड ही होता है। तो अगला है स्लैश और बर्न किसी, किस खेती पद्धति की उपमा है? तो स्थानांतरित खेती के लिए। अगला है लोकटक झील किस घाटी में स्थित है? तो ये है मणिपुर घाटी में, ये बहुत फेमस है। अगला है मोलेसिस बेसिन किस राज्य की संज्ञा है? तो ये मिजोरम की संज्ञा है। मिजोरम को मोलेसिस की संज्ञा, मोलेसिस बेसिन की संज्ञा दी जाती है। अगला देखते हैं, पूर्वी हिमालय की तुलना में ट्री लाइन की ऊंचाई पश्चिमी हिमालय में होता है। तो पश्चिमी हिमालय में ट्री लाइन की जो ऊंचाई होती है कम होती है, पूर्वी हिमालय में जो है ज़्यादा होती है। अगला है हिमालय का सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन सा है? तो ये ससाइस ग्लेशियर जो एक सौ अट्ठावन किलोमीटर है और सियाचिन की ग्लेशियर है लेकिन वो बहत्तर किलोमीटर है। अगला है पर्यटक स्थल मसूरी, नैनीताल, रानीखेत, अल्मोड़ा एवं दार्जिलिंग किस हिमालय के पार्ट हैं? तो ये मध्य हिमालय के पार्ट हैं। अगला है कश्मीर एवं काठमांडू घाटी हिमालय के किस भाग में स्थित है? तो ये मध्य और महान हिमालय के बीच में स्थित है। कश्मीर और काठमांडू घाटी जो है मध्य और महान हिमालय के बीच में स्थित है। अगला है हिमालय का दक्षिणतम तथा नवीनतम विस्तार क्या है? तो हिमालय का दक्षिणतम विस्तार है शिवालिक हिमालय। तो उत्तर से दक्षिण का जो इसका ऑर्डर है, पहले ट्रांस हिमालय है, इसके बाद बृहद हिमालय है, बृहद हिमालय के बाद मध्य हिमालय है या लघु हिमालय, इसके बाद है शिवालिक हिमालय। अगला है बुग्यालय या पयार घास के मैदान किस प्रदेश में पाए जाते हैं? तो ये उत्तराखंड प्रदेश में पाए जाते हैं। बुग्यालय या बुग्याल भी इसको बोलते हैं और पुयाल भी बोलते हैं। पयार घास के मैदान किस प्रदेश में पाए जाते हैं? तो ये उत्तराखंड में पाए जाते हैं। ऐसे जम्मू कश्मीर में भी घास के मैदान पाए जाते हैं, जिसको मुर्ग बोलते हैं। अगला है हिमालय का वर्गीकरण। हिमालय का वर्गीकरण नदी घाटियों के आधार पर किया था। तो हिमालय का वर्गीकरण नदी घाटियों के आधार पर सिडनी बुरार्ड ने किया था। अगला है एक अभिनीत श्रृंखला जो अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड में उत्तर दक्षिण में विस्तारित है, ये पटकोई बूम है। एक श्रृंखला जो अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड में उत्तर से दक्षिण तक विस्तारित है, वो है पटकोई बूम। अगला है श्रीनगर को गिलगित से जोड़ने वाला दर्रा जो है कौन सा है? बुर्जिल दर्रा है। अगला है जवाहर सुरंग किस दर्रे में स्थित है? तो ये है बनिहाल दर्रा।
आगे देखते हैं, शिवालिक हिमालय की दक्षिणी सीमा कौन सी है? तो ये है गंगा का मैदान। अगला है उप हिमालय या बाह्य हिमालय किसकी संज्ञा है? तो ये शिवालिक हिमालय की संज्ञा है। अगला है मध्य हिमालय की दक्षिणतम श्रेणी धौलाधर पूर्व में किस नाम से जानी जाती है? तो ये महाभारत श्रेणी के नाम से जानी जाती है। मध्य हिमालय को लघु हिमालय के नाम से भी जानते हैं। इसकी एक श्रेणी है धौलाधर। धौलाधर को पूर्व में जो है महाभारत श्रेणी के नाम से जानते हैं। अगला है सुलेमान और किरथर पर्वत श्रेणियाँ कहाँ पाई जाती हैं? तो ये पाकिस्तान में है। भारत एवं म्यांमार की, की सीमा का निर्धारण किस पर्वत से होता है? तो ये है अराकान योमा से होता है। अगला है कांगड़ा एवं कुल्लू घाटियाँ किस प्रदेश में स्थित हैं? तो ये है हिमाचल प्रदेश में। केटू या गाडविन ऑस्टिन कहाँ स्थित है? ये पाक अधिकृत कश्मीर में है। आगे देखते हैं, किस दर्रे का संपूर्ण भाग प्राचीन काल में रेशम मार्ग के अंतर्गत होता है? खैबर दर्रा। और खैबर दर्रा से ही मुगल शासक अकबर जो है 1526 में इंडिया में आया था। अफगानिस्तान, पाकिस्तान, पहले अफगानिस्तान में भी था, इस समय पाकिस्तान में हो गया। अगला है किन श्रेणियों के बीच सिंधु नदी की घाटी विस्तृत है? तो जास्कर एवं लद्दाख। सिंधु नदी घाटी जो है जास्कर एवं लद्दाख के मध्य स्थित है। अगला है पूर्वी घाट किन पहाड़ियों से निर्मित है? तो पूर्वी घाट इन पांच पहाड़ियों से है। एक तो नीलगिरी है, दूसरा है पालकोंडा, तीसरा है नल्लामलाई और चौथा है जवादी है और पांचवा है सेवराई। बड़ी पहाड़ियाँ यही है, छोटी छोटी बहुत सारी पहाड़ियाँ हैं। अगला है कच्छ प्रायद्वीप का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है, तो ये है गिरनार। इसकी ऊंचाई कितनी है? 1117 मीटर है। अगला है हिमालय की तीन सीढ़ियों को सतलज नदी ने किस गार्ज द्वारा विच्छेदित किया है विच्छेदित किया है? तो ये है सिपकिला गार्ज। हिमालय की तीन सीढ़ियों को सतलज नदी ने किस गार्ज द्वारा विच्छेदित किया है? तो सिपकिला गार्ज द्वारा।
अगला है, पश्चिमी हिमालय में अधिकांश वर्षा कैसे होती है? तो ये होती है पछुआ विक्षोभ द्वारा होता है। पश्चिमी हिमालय में अधिकांश वर्षा जो है पछुआ विक्षोभ द्वारा होता है। अगला है, बिना अधिकृत भारतीय हिमालय की सबसे ऊँची चोटी कौन सी है? तो ये है कंचनजंगा आठ हजार पाँच सौ अट्ठानवे, सिक्किम राज्य में है। अगला है, जम्मू श्रीनगर मार्ग किस दर्रे से गुजरता है? तो ये है बनिहाल दर्रे से। जम्मू श्री श्रीनगर मार्ग बनिहाल दर्रे से गुजरता है। अगला है, लेह को कुल्लू मनाली और केलांग से जोड़ता है। तो यह है बड़ा लापचा दर्रा हिमाचल प्रदेश में। लेह को कुल्लू मनाली और केलांग से जोड़ता है, तो यह है बड़ा लापचा दर्रा। अगला है, सेवराय पहाड़ियाँ किस राज्य में अवस्थित हैं? ये तमिलनाडु में है। सेवराय की पहाड़ियाँ तमिलनाडु में अवस्थित हैं। अगला है, कराकोरम श्रृंखला का प्राचीन नाम क्या था? तो कराकोरम का प्राचीन नाम था कृष्णागिरी। आगे देखते हैं, कराकोरम श्रृंखला का प्राचीन नाम क्या था? तो कृष्णागिरी। अगला है, विश्व का सर्वोच्च शिखर माउंट एवरेस्ट हिमालय के किस भाग में अवस्थित है? तो ये बृहद हिमालय में अवस्थित है, या इसको नेपाल हिमालय भी बोलते हैं। अगला है, भारतीय प्रायद्वीप किसका भाग है? भारतीय प्रायद्वीप जो है गोंडवाना लैंड का भाग है। अगला है, कुल्लू एवं स्पीति घाटी को जोड़ने वाले दर्रे कौन कौन से हैं? तो ये है देवसा दर्रा है और रोहतांग दर्रा। कुल्लू और स्पीति घाटी को दो दर्रे जोड़ते हैं, एक देवसा और एक रोहतांग। अगला है, कश्मीर घाटी और कारगिल का संपर्क किन दर्रों द्वारा स्थापित होता है? कश्मीर घाटी और कारगिल का संपर्क किन दर्रों से होता है? तो एक पिंजली से होता है, दूसरा होता है जोजिला दर्रे द्वारा। कश्मीर घाटी और कारगिल का संपर्क पेंजली से होता है और जोजिला दर्रों द्वारा होता है। अगला है, लद्दाख और तिब्बत के बीच किन किन दर्रों से होता है संपर्क? तो ये एक है चांगला है, एक इमिला है, एक लनकला है, एक तस्का है। लद्दाख और तिब्बत के बीच किन दर्रों से संपर्क होता है? तो एक है चांगला, इमिला होता है और लनकला और तस्का।
अगला है, मिलाम हिमनद कहाँ अवस्थित है? मिलान हिमनद जो है उत्तराखंड में अवस्थित है, ये कुमाऊं प्रक्षेत्र में है। अगला है, उत्तराखंड को तिब्बत एवं मानसरोवर से जोड़ने वाले दर्रों का नाम बताइए। तो इसमें कौन कौन से दर्रे हैं जो उत्तराखंड और तिब, उत्तराखंड से तिब्बत और मानसरोवर को जोड़ते हैं? तो एक माना है, एक मांगसा मांगसाधुर है, एक मुलिंगला है और एक नीति दर्रे हैं। तो ये चार दर्रे माना, मांगसाधुर, मुलिंगला, नीति दर्रे, ये चार दर्रे जो है उत्तराखंड को तिब्बत और एवं मानसरोवर से जोड़ते हैं। अगला है लहासा का संपर्क सिक्किम में किन दर्रों द्वारा स्थापित होता है? तो ये है जलेपला और नाथुला। अगला है लहासा का संपर्क अरुणाचल प्रदेश से किन दर्रे द्वारा होता है? बुमला दर्रे द्वारा। लहासा का संपर्क सिक्किम से जो होता है जलेपला और नाथुला से होता है और लहासा का संपर्क अरुणाचल प्रदेश से बुमला दर्रे द्वारा होता है। अगला है अरुणाचल प्रदेश और मांडले, जो मांडले म्यांमार का पहला नाम, पहले नाम था मांडले। अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार के बीच आवागमन किन दर्रों द्वारा संभव होता है? तो इसमें ये दर्रे हैं चौकान, दिहांग, दिफू, लिखापानी और पांगसान। ये दर्रे हैं जो अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार के बीच आवागमन के लिए कौन कौन से दर्रे हैं? चौकान है, दिहांग है, दिफू है, लिखापानी है और पांगसान है। आगे देखते हैं, आद्य गोंडवाना लैंड में कौन कौन से क्षेत्र सम्मिलित थे? तो इसमें था एक दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिका और भारत। आद्य गोंडवाना लैंड में कौन कौन से? दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिका और भारत। अगला है स्टोर हाउस ऑफ मिनरल्स किस पठार को कहा जाता है? तो ये है छोटा नागपुर पठार। स्टोर हाउस ऑफ मिनरल किस पठार को कहा जाता है? छोटा नागपुर। ये बहुत समृद्ध है खनिज के मामले में, बहुतायत में यहाँ पाए जाते हैं खनिज बहुतायत में। अगला है भारत में भ्रंश घाटी में प्रवाहित होने वाली नदियाँ कौन कौन सी हैं? नर्मदा और ताप्ती और तीसरी है दामोदर। भारत में भ्रंश घाटी में प्रवाहित होने वाली नदियाँ नर्मदा, ताप्ती और दामोदर। अगला है भारत में गली और खड्डा अपरदन से सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र कौन है? मालवा पठार।
गली और खड्डा अपरदन से प्रभावित पठार कौन सा है? मालवा पठार। अगला है सोन और चंबल नदियाँ किस दिशा में प्रभावित होती हैं? तो सोन और चंबल नदियाँ उत्तर दिशा में प्रभावित होती हैं। सोन का जो सोर्स है कहाँ से मतलब निकलती है? तो ये अमरकंटक से निकलती है मध्य प्रदेश में। अगला है भारतीय प्रायद्वीप का उत्तरी पूर्वी सीमा पर कौन सी पहाड़ियाँ अवस्थित हैं? तो उत्तरी पूर्वी में मेघालय की पहाड़ियाँ हैं, जो गारो खासी जयंतियाँ भी यही हैं, उन्हें मेघालय की पहाड़ियाँ बोलते हैं। अगला है उत्तर तथा दक्षिण भारत के बीच प्राकृतिक विभाजक के रूप में कौन सी पर्वत श्रेणी जानी जाती है? तो उत्तर भारत उत्तर भारत और दक्षिण भारत की प्राकृतिक विभाजक के रूप में विंध्य श्रेणी जो है यही विभाजक का कार्य करती है। अगला है संसार की सर्वाधिक पुरानी पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो अरावली श्रेणी है। अरावली कहाँ से, यहाँ से दिल्ली से लेके गुजरात तक है। और सबसे ऊँची चोटी अरावली श्रेणी की जो है गुरुशिखर है, राजस्थान में अवस्थित है। अगला है दिल्ली रिज किस पर्वत श्रेणी का पूर्वी विस्तार है, मतलब पूर्वी छोर जो है इसका अरावली श्रेणी का, यही है दिल्ली। दिल्ली रिज के नाम से जानते हैं अरावली श्रेणी का पूर्वी विस्तार, और इसकी पश्चिमी विस्तार जो है गुजरात तक है। अगला है माउंट आबू पर्यटक स्थल, जहां जैनियों का प्रसिद्ध धर्मस्थल दिलवाड़ा जैन मंदिर है, कहाँ स्थित है? अरावली शैली पर स्थित है। अगला है भोपाल किन नदियों के दोआब में स्थित है? तो बेतवा एवं पार्वती नदियों के दोआब में स्थित है। अगला है धुआंधार प्रपात कहाँ स्थित है? ये जबलपुर में है, मध्य प्रदेश में। तो अगला है मालदा गैप द्वारा पृथक होता है भारतीय प्रायद्वीप एवं मेघालय पठार। मालदा गैप द्वारा अलग होता है भारतीय प्रायद्वीप और मेघालय पठार। अगला है सतपुड़ा श्रेणी की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? तो ये है धूपगढ़, 1350 मीटर इसकी ऊंचाई है। अगला है अमरकंटक, इसकी ऊंचाई है एक हजार छाछठ मीटर। किस पर्वत श्रेणी की सर्वोच्च शिखर है? तो मैकाल श्रेणी की। अमरकंटक से तीन नदियां निकलती हैं, नर्मदा, ताप्ती और सोन। तीनों का सोर्स स्थान ही अमरकंटक है।
अगला है पश्चिमी घाट की उच्चतम चोटी कलसुबाई 1646 मीटर किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? तो ये है हरिश्चंद्र श्रेणी, और हरिश्चंद्र श्रेणी जो है महाराष्ट्र में स्थित है। पश्चिमी घाट की उच्चतम चोटी कलसुबाई सोलह मीटर ये महाराष्ट्र में स्थित है, ये हरिश्चंद्र श्रेणी का भाग है। अगला है दक्षिण भारत की उच्चतम चोटी कौन सी है? तो ये है अनाईमुड़ी है, इसकी ऊंचाई है दो हज़ार छः सौ पंचानवे मीटर। अगला है पश्चिमी एवं पूर्वी घाट का मिलान बिंदु, तो नीलगिरी पर्वत है पश्चिमी और पूर्वी घाट का मिलान बिंदु। अगला है नीलगिरी का उच्चतम शिखर कौन सा है? दोदा बेटा, इसकी ऊंचाई क्या है? 2636 मीटर। अगला है दक्षिण पठार से पालघाट दर्रे द्वारा कौन सा पर्वत अलग होता है? तो ये है नीलगिरी पर्वत। दक्षिण पठार से पालघाट दर्रे द्वारा कौन सा पर्वत अलग होता है? तो नीलगिरी पर्वत। अगला है प्रायद्वीपीय भारत के दक्षिणतम भाग अवस्थित पर्वत कौन सा है? प्रायद्वीपीय भाग के दक्षिणतम भाग अवस्थित पर्वत कौन सा है? तो इलायची पर्वत है। अगला है पूर्वी घाट की उच्चतम चोटी कौन सी है? तो ये है महेंद्रगिरी, इसकी ऊंचाई है 1501 मीटर। अगला है छोटा नागपुर की उच्चतम चोटी है, तो ये है पारसनाथ तेरह मीटर। तो ये अगला है हिमालय पर्वत और नीलगिरी के मध्य स्थित भारत की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? हिमालय पर्वत और नीलगिरी के मध्य भारत की सर्वोच्च चोटी ये है गुरुशिखर 1722 मीटर। ये था पार्ट एक और चैप्टर तीन का जो भारत के भौतिक प्रदेश हैं उसका जो रिमेनिंग है परीक्षा दृष्टि हम अगले वीडियो में पोस्ट करेंगे। Thank you for watching.